नमस्कार, स्वागत है आपका JJN News में और मैं हूं आपके साथ पूजा। तो चलिए दिन की शुरुआत करते हैं देश विदेश की कुछ मुख्य खबरों के साथ। जम्मू कश्मीर के अनंतनाग में सोमवार देर शाम आतंकवादियों ने एक नागरिक की गोली मारकर हत्या कर दी। मरने वाले की पहचान दीपू नाम के शख्स के रूप में हुई है। दीपू जम्मू के उधमपुर का रहने वाला था और अनंतनाग में सर्कस मेले में काम करता था। धोनी की कप्तानी वाली टीम ने एक बार फिर इतिहास रच दिया है। बारिश की लुकाछुपी के बीच खेले गए I P L के सोलहवें सीजन के खिताब मुकाबले में चेन्नई सुपर किंग्स के मैच के अंतिम गेंद पर रोमांचक मुकाबले में डिफेंडिंग चैंपियन गुजरात टाइटंस को पांच विकेट से हरा दिया। दिल्ली और उसके आसपास के इलाके में सोमवार को हुई भारी बारिश और तेज हवाओं की वजह से मौसम सुहाना हो गया। इन सब के बीच भारत मौसम विज्ञान ने एक अच्छी खबर दी है। I am D के मुताबिक चार जून तक लू की स्थिति लौटने की संभावना नहीं है। चीन ने जापान से कहा है कि वो जुलाई में होने वाले नाटो समिट में हिस्सा ना ले। चीन की फॉरेन मिनिस्ट्री ने कहा है कि जापान के प्रधानमंत्री नाटो समिट में शिरकत के लिए लिथुआनिया न जाएं तो अच्छा होगा, इससे इस क्षेत्र का अमन बना रहेगा। महाराष्ट्र के ठाणे के शिल्पफट्टा इलाके में रॉयल क्लासिस होटल के पास एक गोदाम में आग लग गई। आग एक से तीन गोदामों में फैल गई, जिसके बाद दमकल की सात गाड़ी मौके पर पहुंची। फिलहाल किसी के हताहत होने की सूचना नहीं मिली है। एयर इंडिया अपने पांच साल के ट्रांसफॉर्मेशन प्लान के तहत इस साल के आखिरी तक अपनी फ्लीट में छह प्लेन को शामिल कर सकता है। बता दें, एयरलाइंस के एम डी और सी ई ओ ने सोमवार को इस बात की जानकारी दी है। जंतर मंतर पर रविवार को पुलिस से हुई झड़प के बाद पहलवान सोमवार को दिल्ली से अपने घर लौट गए हैं। पुलिस ने कहा कि हमने अड़तीस दिन के धरना दे रहे पहलवानों को हर मुमकिन सुविधा दी थी, लेकिन रविवार को इन लोगों ने अपना कानून तोड़ा है। चीन की कम्युनिस्ट सरकार पहली बार किसी आम एस्ट्रोनॉट को स्पेस में भेजने की तैयारी कर रही है। इससे पहले चीन की तरफ से सिर्फ सेना के एस्ट्रोनॉट्स अंतरिक्ष में गए हैं। चीन अपना ये मिशन आज सुबह लॉन्च करेगा। फिलहाल सुबह की मुख्य खबरों में बस इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए JJN News के साथ। धन्यवाद।